हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता, वो भी गेहूँ के आटे से बना हुआ। इसको आप जब भी मन करे चाय के साथ या आप कहीं ट्रैवल करने जा रहे हो तो साथ में ले जाकर एंजॉय कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में बनकर रेडी भी हो जाता है, ज़्यादा झंझट वाला कुछ काम भी नहीं। तो ये नाश्ता जो है ना बहुत ही क्रिस्पी सा, कुरकुरा सा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले तो एक कटोरी यहाँ पे हमने गेहूँ का आटा लिया हुआ है और साथ में आधी कटोरी सूजी ली है और साथ में नमक डाला है थोड़ा सा, थोड़ी सी Kalaunjee डालेंगे और Ajwain डालेंगे ऊपर से और थोड़ा सा Baking soda. इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। यहाँ पर मैंने तीन चम्मच तेल लिया है, आप चाहें तो इसमें घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फिर से हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल ऐसे ही हमें बिल्कुल बनाना है। अब फिर क्या करना है, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके अच्छा सा सॉफ्ट डो बना लेना है। ये देखिए हमारा डो तैयार है। इसको रेस्ट करने के लिए पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं। पंद्रह मिनट के बाद डो फिर से उठाएँगे और इसको एक से दो मिनट के लिए फिर से गूंद लेंगे। अच्छे से इसको गूंद लेंगे। गूंदने के बाद इस तरह लंबा सा इसको बना लेंगे। अब इसके छोटे-छोटे टुकड़े या लोइयां काट लेंगे। कोशिश करिएगा छोटी ही काटें, ज़्यादा बड़ी नहीं काटें, क्योंकि हमें जो रोटी बनानी है पतली सी बनानी है। यहाँ पे ये लोइयां कट गई। अब एक एक लोई ले करके उसको इस तरह से सूखा आटा डाल करके बेल लेंगे। रोटी बेलने के बाद उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे, सारे में अच्छे से फैला देंगे। उसके बाद सूखा आटा ऊपर से फैला देंगे और साथ में डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। आप चाहें तो इसमें हल्के से लाल मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फिर क्या करना है, फिर इसको इस तरह से एक साइड से लेकर राउंड राउंड करके पूरा नीचे तक ले आना है और बहुत ही टाइट इसको करना है, बिल्कुल भी लूज़ नहीं होने देना है। ये देखिए ये अच्छे से चिपक चुका है, बढ़िया। अब चाकू की हेल्प से इसके छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेंगे, बिल्कुल ऐसे ही। अब एक एक टुकड़ा लेंगे, उसको हल्का सा ऐसे प्रेस करेंगे और सूखा आटा लगा करके इसको हल्के बेलन से बेल लेंगे। ज़्यादा इसमें ताकत नहीं लगानी है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह करके सारी पूरियां हमें बना लेनी है। अब तेल गर्म हो चुका है, अब इनको फ्राई कर लेंगे। इनको फ्राई हमें मीडियम फ्लेम पर ही करना है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो एकदम से ये पूरियां जल जाएंगी।
धीरे धीरे इनको उलटते पुलटते हुए अच्छे से पका लेंगे। और कुछ ही मिनटों में ये बहुत जल्दी पक जाएँगी, पाँच से छः मिनट लगेगा इसको पकने में। ये देखिए, एकदम क्रिस्पी सी जो हमारी पूरियाँ हैं, बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी हैं। देखने में कितनी बढ़िया लग रही हैं। तो इसी तरह क्या करना है आपको, जो बची हुई पूड़ियाँ हैं जो हमने बनाई थी, उनको फिर से फ्राई कर लेंगे। उनको भी इसी तरह निकाल लेंगे। अब ये देखिए दोस्तों, कितनी जल्दी हमारे जो नाश्ता है ना, बनकर रेडी हो चुका है और बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरा, बहुत ही बढ़िया देखने में लग रहा है। तो ये मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना क्रिस्पी है ये। जितना ये दिखने में अच्छा लग रहा है ना, उतना खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो आप भी घर पर ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ।